Lok Sabha चुनाव से पहले Congress की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। Congress के Yuvraj की सियासी लॉन्चिंग के लिए पार्टी ने पूरी ताकत झोंक दी है, लेकिन फिर भी Yuvraj की लॉन्चिंग नहीं हो पा रही है और पार्टी में जो नेता हैं वो भी समझ गए हैं कि Yuvraj के चक्कर में कहीं उनका सियासी भविष्य भी खतरे में न पड़ जाए। ऐसे में Congress के नेता इस्तीफा देकर भाग रहे हैं। Rahul Gandhi यात्रा में बिजी हैं, लेकिन इंडी गठबंधन में शामिल दल ही बता रहे हैं कि कैसे Rahul Gandhi की यात्रा की वजह से सीट शेयरिंग पर बात नहीं हो पा रही है। आम आदमी पार्टी ने ये आरोप लगाकर दिल्ली में छह सीटों पर उम्मीदवार उतारने का ऐलान कर दिया है। हालांकि खबर के मुताबिक अब Congress ने भी कहा है कि वो दिल्ली की सभी सातों सीटों पर अपना उम्मीदवार उतारेगी। मतलब जिस यात्रा के जरिए Rahul Gandhi को फिर से भारतीय राजनीति में लॉन्च करने की कोशिश हो रही है, उस यात्रा से ही इंडी गठबंधन टूट रहा है। वहीं Congress के नेता भी इस्तीफा देकर भाग रहे हैं। इस खबर में आगे आपको बताएंगे सब कुछ डिटेल में कि कैसे Congress के लिए आई है बहुत बड़ी बुरी खबर। वहीं इस खबर में आगे आपको आम आदमी पार्टी और Arvind Kejriwal के बारे में भी बताएंगे कि कैसे ईडी के अलावा कोर्ट से भी Kejriwal को लगा है तगड़ा झटका। तो बने रहिए वीडियो में अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
BJP का कहना है कि Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra अब Congress तोड़ो यात्रा बन गई है। दरअसल Rahul Gandhi की यात्रा शुरू होने के बाद से ही Congress में भगदड़ मच गई है। अब तक Congress के कई बड़े नेताओं ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। Congress के नेताओं का हाल बेहाल है। Congress को छोड़कर उनके नेता भाग रहे हैं। Congress के पूर्व बड़े नेताओं का कहना था कि जब तक जिएंगे Congress के सिद्धांतों के साथ रहेंगे, लेकिन समय बदला और सबकी Congress एक खास परिवार की जगह भर बनकर रह गई है, जो पुत्र मोह के कारण लगातार रसातल में जा रही है। Congress के सभी बचे संसाधन एक खास परिवार के तिरपन वर्षीय लड़के को लॉन्च करने में खर्च किए जा रहे हैं और खुली आंखों से Congress के बाकी नेता इस तमाशे को देख रहे हैं कि कैसे पुत्र और स्वामी भक्ति के जाल में Congress फंस चुकी है। इसलिए बाकी बचे कांग्रेसी नेताओं की दूसरी पीढ़ी और जो दिवंगत हो चुके हैं उनके परिवार के लोगों का Congress से मोह भंग हो गया है और वो BJP का फूल थाम रहे हैं। दरअसल Congress को एक बार फिर बड़ा झटका लगा है। लखनऊ में पूर्व पीएम Lal Bahdur Shashtri के पोते विभाकर शास्त्री ने BJP का दामन थाम लिया है। विभाकर शास्त्री यूपी के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक की मौजूदगी में BJP में शामिल हुए। वहीं BJP में शामिल होने के बाद विभाकर ने सभी पदाधिकारियों का आभार जताया। इसके साथ ही उन्होंने इंडी गठबंधन और Rahul Gandhi पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि पीएम Narendra Modi के नेतृत्व में मैं Lal Bahdur Shashtri के जय जवान जय किसान के दृष्टिकोण को और मजबूत करके देश की सेवा कर सकूंगा। विभाकर शास्त्री ने कहा कि BJP के दरवाजे खोलने के लिए पीएम Narendra Modi, नड्डा जी, अमित शाह जी, सीएम योगी आदित्यनाथ जी और ब्रजेश पाठक के प्रति आभार व्यक्त करना चाहूंगा। उन्होंने कहा कि मैं पार्टी के नेतृत्व के निर्देशों के अनुसार काम करूंगा। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि इंडी गठबंधन की कोई विचारधारा नहीं है, बल्कि इसका लक्ष्य Modi जी को हटाना है। राहुल जी को बताना चाहिए कि Congress की विचारधारा क्या है।
इससे पहले पूर्व प्रधानमंत्री Lal Bahdur Shashtri के पोते विभाकर शास्त्री ने बुधवार को Congress की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। वहीं मध्य प्रदेश में भी Congress को एक बार फिर बड़ा झटका लगा है। पार्टी के विदिशा जिला अध्यक्ष राजेश कटारे, टीकमगढ़ के पूर्व विधायक दिनेश अहिरवार, छतरपुर के पूर्व मंडी उपाध्यक्ष कैलाश त्रिवेदी समेत कई नेताओं ने BJP का दामन थाम लिया। ये बात अलग है कि राजेश कटारे के BJP में शामिल होने से चंद मिनट पहले Congress ने उन्हें पद से हटा दिया था। BJP के प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा ने इन नेताओं को BJP की सदस्यता दिलाई। विदिशा के पूर्व Congress जिला अध्यक्ष राजेश कटारे ने कहा कि हमने Modi जी की रीति नीति से प्रभावित होकर BJP की सदस्यता ली है। मैं निश्चित तौर से गौरवान्वित महसूस कर रहा हूं कि जिस पार्टी ने 500 साल से टेंट में रह रहे रामलला की प्राण प्रतिष्ठा कराई, उसमें मुझे शामिल किया गया। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि Congress के शीर्ष नेतृत्व ने राम मंदिर के निमंत्रण को अस्वीकार किया था, तभी से हम Congress पार्टी में घुटन महसूस कर रहे थे। इसके अलावा चौरई से Congress के खिलाफ बगावत कर निर्दलीय विधानसभा चुनाव लड़ने वाले बंटी पटेल ने भी BJP का दामन थाम लिया है। तो देखा आपने कैसे Rahul Gandhi की यात्रा फ्लॉप हो गई है। राहुल ने Congress के साथ लोगों को जोड़ने के लिए यात्रा शुरू की थी, लेकिन Congress में ही भगदड़ मच गई है।
देश की सबसे ओल्ड पार्टी को देश की लगभग सबसे नई पार्टी भी आंखें दिखा रही है। Congress को कोई भी राजनीतिक रूप से इज्जत देने को तैयार नहीं। Congress के सभी क्षेत्रीय दल धुतकार रहे हैं, लेकिन Congress ने कभी सोचा भी नहीं था कि उसकी ये हालत हो जाएगी कि देश की सबसे युवा पार्टी भी Congress को आंख दिखाने लगेगी। Congress की हालत पर शायद अब BJP को भी तरस आने लगा होगा, क्योंकि क्या हालत हो गई है Congress की हम सब देख रहे हैं। इस दल की जो सबको किसी जमीन में कुछ ना कुछ देती थी, आज वो राजनीतिक रूप से इतनी ज्यादा विवश हो जाएगी कि उसे क्षेत्रीय दलों से भीख मांगनी पड़ेगी सीटों के लिए। Rahul Gandhi यात्रा निकाल रहे हैं, लेकिन Rahul Gandhi की यात्रा की वजह से Congress को नुकसान हो रहा है। Rahul Gandhi की यात्रा के बाद भी Congress के नेता पार्टी से इस्तीफा दे जा रहे हैं और अब इंडी गठबंधन में टूट हो रही है। Congress रसातल पर जा चुकी है और अब आपने भी Congress को कह दिया है कि दिल्ली में एक सीट लेनी है तो लो, नहीं तो आगे बढ़ो। Congress के साथ सीट शेयरिंग पर बातचीत आगे नहीं बढ़ने से नाराज आम आदमी पार्टी ने जो रुख जाहिर किया है, उससे विपक्षी इंडी गठबंधन में एक और टूट का खतरा बढ़ गया है। आम आदमी पार्टी ने Congress के सामने अपनी शर्तें रखते हुए साफ कर दिया है कि मंजूर किए जाने पर पार्टी अकेले चुनाव लड़ेगी। पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी की बैठक के बाद आम आदमी पार्टी ने जहां दिल्ली में Congress को महज एक सीट देने की पेशकश की, तो गुजरात में आठ सीटों पर दावा ठोक दिया। आम आदमी पार्टी ने गोवा और गुजरात की तीन सीटों पर उम्मीदवारों की भी घोषणा कर दी और कहा कि दिल्ली में Congress के प्रस्ताव मंजूर नहीं किया तो प्रत्याशियों की घोषणा कर दी जाएगी। Congress पर निशाना साधते हुए संदीप पाठक ने कहा कि सीट शेयरिंग पर Congress के साथ दो आधिकारिक बैठक हुई, बातचीत हुई, लेकिन बेनतीजा निकली। इन दो बैठकों के अलावा पिछले एक महीने में कोई भी बैठक नहीं हुई। एक महीना हो गया इंतजार करते हुए। हमें बताया गया कि यात्रा चल रही है, हम इंतजार करते रहे। Congress के प्रमुख नेताओं को भी नहीं लगा कि तब बैठक होगी। ऐसे में मन में चिंता होती है कि इस तरह चुनाव जीतना तो मुश्किल हो जाएगा। इसी वजह से आज भारी मन से बैठा हूं। तो देखा आपने कैसे राहुल की यात्रा की वजह से इंडी गठबंधन में भगदड़ मची हुई है। वहीं आम आदमी पार्टी प्रवक्ता प्रियंका कक्कड़ ने कहा कि हम पिछले रिकॉर्ड को देखते हुए दिल्ली में छह सीटों पर लड़ेंगे और हमने Congress को पूरे सम्मान के साथ एक सीट ऑफर की है। वहीं आम आदमी पार्टी के इस ऑफर पर Congress के प्रदेश अध्यक्ष अरविंदर सिंह लवली ने कहा, ये मेरे लिए नया अनुभव है कि इंडिया गठबंधन में Congress सबसे बड़ी पार्टी है, हम उसके लिए प्रतिबद्ध हैं। हमने सीट शेयरिंग को लेकर एक कमेटी बनाई है और वो तय करेगी। लवली ने आगे कहा, किसने क्या कहा क्या नहीं कहा, मेरा इसमें कुछ कहना मुनासिब नहीं होगा। Congress पूरी मजबूती के साथ सात दो सीटों पर लड़ने के लिए तैयार है। जो पार्टी हाईकमान का फैसला होगा वही मानेंगे। हम इंडिया गठबंधन की तरफ से प्रतिबद्ध हैं। वहीं आम आदमी पार्टी और Congress की सीट शेयरिंग पर BJP के प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि Congress के लिए इससे बड़ी दुर्दशा क्या हो सकती है, जो हिंदुस्तान की सबसे पुरानी पार्टी है और उसकी दयनीय स्थिति है कि कल की पार्टी उन्हें आंखें दिखा रही है। Congress को फैसला लेना है। दोनों पार्टियों में नूरा कुश्ती चल रही है। BJP को कोई फर्क नहीं पड़ता, जनता मन बना चुकी है। दोनों भ्रष्टाचारी दल कितनी भी कोशिश करें, दिल्ली में सभी सीटें BJP ही जीतेगी।
Lok Sabha चुनाव से पहले Rahul Gandhi के साथ कांड पर कांड हो रहा है। Congress Rahul Gandhi की छवि सुधारने के लिए खूब मेहनत कर रही है और यात्रा के जरिए फिर से Rahul Gandhi की ब्रांडिंग की जा रही है कि कैसे भी करके Rahul Gandhi की सियासी लॉन्चिंग हो जाए, लेकिन राहुल के साथ हर बार खेला हो जा रहा है। और इस बार भी Rahul Gandhi के साथ हुए खेला के वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहे हैं और ये वीडियो Congress नेता Supriya Shrinate ने ही शेयर किया है। Rahul Gandhi लाख कोशिश कर लें PM Modi से पीछा छुड़ाने की, उनको चुनावों में हराने की, लेकिन PM Modi की राष्ट्रवादी सोच राहुल की तमाम कोशिशों पर हावी है। Rahul Gandhi के साथ परेशानी ये है कि वो अपने अधीरपन की वजह से Congress को फायदा कम नुकसान ज़्यादा कराते हैं। Congress अभी तक PM Modi की काट ढूंढ नहीं पाई है, लेकिन PM Modi की राष्ट्रवादी सोच राहुल को रह रह कर टीस तो ज़रूर देती है। Rahul Gandhi PM Modi से सीधे टक्कर लेना चाहते हैं, लेकिन PM Modi हर बार Rahul Gandhi को चौ सलेम दे देते हैं, जिसके कारण Rahul Gandhi राजनीतिक रूप से धराशाही हो जाते हैं। Rahul Gandhi वैचारिक रूप से भी नहीं लड़ पा रहे हैं PM Modi से और संसाधन के स्तर पर भी Congress BJP से कहीं पीछे और बाकी रही सही कसर PM Modi की राष्ट्रवादी सोच पूरी कर देती है, क्योंकि जहां भी राहुल जा रहे हैं Congress के लिए असहज स्थिति पैदा हो रही है। Congress की Bharat Jodo Yatra में Rahul Gandhi के साथ जो हुआ है उसे Congress की भारी फजीहत हो रही है। छत्तीसगढ़ में Rahul Gandhi की Bharat Jodo Nyay Yatra के दौरान अचानक कोरबा में Modi Modi के नारे लगने शुरू हो गए। वहीं Modi Modi की नारेबाजी के बाद Rahul Gandhi तुरंत अपनी जीप से नीचे उतरे और सीधे नारेबाजी करने वाले लोगों के पास पहुंच गए।
और उनके पास पहुंचकर नारेबाजी करने वाले लोगों से Rahul Gandhi ने बात की। बताया जा रहा है कि जब Rahul Gandhi की Bharat Jodo Nyay Yatra छत्तीसगढ़ के कोरबा से गुजर रही थी, तब अचानक यात्रा के दौरान भीड़ में साथ खड़े कुछ लोग Modi Modi की नारेबाजी करने लगे। नारेबाजी कर रहे लोगों के हाथ में भगवा झंडा था। उस दौरान Rahul Gandhi ने अपनी गाड़ी रुकवाई और उनके पास चले गए। उनके पास पहुंचकर Rahul Gandhi मुस्कुराते हुए उनसे हाथ मिलाने लगे। Rahul Gandhi के इस तरह हाथ मिलाने से नारेबाजी कर रहे कुछ लोगों ने भी सम्मानपूर्वक हाथ मिलाया है। इससे पहले भी कई बार यात्रा के दौरान Rahul Gandhi के सामने Modi Modi के नारे लग चुके हैं। Rahul Gandhi को समझना होगा कि लोग Modi में हो चुके हैं और PM Modi के रहते उनकी दाल नहीं गलने वाली है, इसीलिए हर जगह यात्रा में राहुल का विरोध हो रहा है। वहीं Rahul Gandhi की इस वायरल वीडियो को शेयर करते हुए Congress नेता Supriya Shrinate ने एक्स पर लिखा कि मोहब्बत की ताकत। BJP कार्यकर्ता Bharat Jodo Nyay Yatra का विरोध करने के लिए खड़े थे, लेकिन जब यात्रा वहां से गुजरी और जननायक Rahul Gandhi जी उनसे मिले तो नज़ारा कुछ यूं बन गया कि वो भी राहुल से हाथ मिलाने लगे। लेकिन जल्दबाजी में वीडियो शेयर करने के चक्कर में Supriya Shrinate ये देखना भूल गई कि वीडियो में आगे खड़े कुछ लोगों ने राहुल से हाथ जरूर मिलाया, लेकिन ज़्यादातर लोग Modi Modi के नारे लगा रहे थे और उनका विरोध कर रहे थे। अब राहुल हाथ मिलाने जाएंगे तो लोग हाथ ही मिलाएंगे ना, लेकिन ज़्यादातर लोग राहुल के खिलाफ नारेबाजी ही कर रहे थे। लेकिन अपने Yuvraj की छवि चमकाने के चक्कर में वीडियो शेयर कर Supriya Shrinate ने ये दिखा दिया कि कैसे यात्रा में Rahul Gandhi का विरोध हो रहा है। वीडियो देख लोग Rahul Gandhi पर ही तंज कस रहे हैं। सुमित नाम के एक यूजर ने लिखा कि सही बेइज्जती कर दी लोगों ने। वहीं एक दूसरे यूजर ने लिखा कि ऐसा लग रहा है जैसे भाजपा का स्टार प्रचारक गांव-गांव घूम के पता लगा रहा है कि Modi लहर में कोई कमी तो नहीं आ गई। इसके अलावा भी कई और लोगों ने इस Rahul Gandhi पर तंज कसे हैं।
आम आदमी पार्टी की मुश्किलें बढ़ती चली जा रही हैं। पार्टी को लेकर हो रहे नए नए खुलासों से अब सब हैरान है कि राजनीति से भ्रष्टाचार को दूर करने का नारा देकर सत्ता में आने वाली पार्टी आज भ्रष्टाचार के कई आरोपों से घिर चुकी है। पार्टी के कई बड़े नेता सलाखों के पीछे जा चुके हैं। पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal भी ईडी के रडार पर हैं। Kejriwal ईडी से बचने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अब कोर्ट ने भी उन्हें बुलावा दे दिया है। वहीं अब एक नए मामले सामने आने से Supreme Court भी हैरान है। Kejriwal और उनके दल आम आदमी पार्टी पर अब तक कथित तौर पर घोटालेबाजी का भी आरोप लग रहा था, लेकिन अब तो वो सरकारी जमीन कब्जा करने वाले कब्जेबाज भी हो गए। ऐसा हमारा कहना नहीं बल्कि देश की सबसे बड़ी अदालत का है। आम आदमी पार्टी पर आरोप लगा है कि उन्होंने कोर्ट की ही जमीन पर कब्जा कर लिया जिसके कारण Supreme Court ने उन्हें आड़े हाथों ले लिया है। आम आदमी पार्टी ने कब्जे की ऐसी पराकाष्ठा लिखी कि उन्होंने बेखौफ होकर कई हाईकोर्ट की जमीनों पर कब्जा कर लिया, जिसके बाद कोर्ट ने सख्त टिप्पणी करते हुए आम आदमी पार्टी को सरकारी जमीन लौटाने का आदेश दे दिया है। Supreme Court ने कहा कि दिल्ली के राउज एवेन्यू स्थित आम आदमी पार्टी का राजनीतिक कार्यालय कब्जा की हुई जमीन पर बनी है। Supreme Court ने यह भी कहा कि जिस जमीन पर यह राजनीतिक कार्यालय बनाया गया है वो जमीन दिल्ली हाईकोर्ट को आवंटित की गई थी। Supreme Court ने कहा कि हैरानी की बात यह है कि दिल्ली हाईकोर्ट की जमीन पर एक राजनीतिक दल का दफ्तर चल रहा है। Supreme Court ने कहा कि ये जमीन दिल्ली हाईकोर्ट को लौटाई जाए। कोर्ट दिल्ली सरकार के मुख्य सचिव, पीडब्ल्यूडी सचिव और वित्त सचिव अगली तारीख से पहले हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल के साथ एक बैठक करें और मामले का समाधान निकालें। सुनवाई के दौरान मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि कोई भी कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकता। उन्होंने सवाल किया कि कोई राजनीतिक दल उस पर कैसे बैठ सकता है। हाईकोर्ट का कब्जा किया जाना चाहिए। हाईकोर्ट इसका उपयोग किस लिए करेगा? केवल जनता और नागरिकों के लिए करेगा। CJI ने कहा कि सभी अतिक्रमण हटाए जाएंगे और आगे के निर्देशों के लिए इस मामले में सोमवार 19 फरवरी 2024 को होगी। दरअसल Supreme Court ने देश भर में न्यायिक बुनियादी ढांचे से संबंधित एक मामले के निपटान के दौरान इस मुद्दे पर ध्यान दिया और ये बातें कही। दरअसल CJI डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली न्यायमूर्ति जेबी पारदीवाला और न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा की पीठ को एमिकस क्यूरी के परमेश्वर ने सूचित किया कि उच्च न्यायालय के अधिकारी आवंटित भूमि पर कब्जा करने गए थे, लेकिन वहां पर एक राजनीतिक दल का कार्यालय बनाया गया है, इसलिए वो जमीन पर कब्जा नहीं कर सके। दिल्ली सरकार के कानून सचिव भरत पाराशर ने अदालत को यह भी बताया कि उक्त जमीन 2016 में आम आदमी पार्टी के पास है। इस पर मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि ये जमीन दिल्ली हाई कोर्ट को लौटानी होगी। मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ ने यह भी कहा कि कोई भी कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकता।
दिल्ली के कथित शराब घोटाले में ईडी ने Arvind Kejriwal को एक और समन भेजा है। समाचार एजेंसी एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक ईडी ने दिल्ली के कथित शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में Arvind Kejriwal को छठा समन जारी किया है। ईडी ने Kejriwal को 19 फरवरी को पूछताछ के लिए उपलब्ध रहने को कहा है। गौरतलब है कि Kejriwal अब तक ईडी के सभी समन को नजरअंदाज करते आ रहे हैं। दिल्ली के CM Kejriwal हर बार ईडी के समन को अवैध करार देते आए हैं। इसको लेकर ईडी ने हाल ही में कोर्ट का दरवाजा भी खटखटाया था। ईडी का कहना है कि न्यू एक्साइज पॉलिसी से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में Kejriwal को पांच समन भेजे जा चुके हैं, लेकिन उन्होंने अब तक इन समन का कोई माकूल जवाब नहीं दिया है। Kejriwal अब तक पूछताछ के लिए हाजिर नहीं हुए हैं। बीते सात फरवरी को ईडी इसी बात को लेकर राउज एवेन्यू कोर्ट पहुंची थी। इस पर अदालत ने सुनवाई की थी। अतिरिक्त मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट दिव्या मल्होत्रा ने सुनवाई के दौरान कहा था कि धन शोधन निवारण अधिनियम की धारा 50 के तहत जांच एजेंसियों को जांच के दौरान किसी भी व्यक्ति को बुलाने की शक्ति है। आरोपी की उपस्थिति सबूत देने या रिकॉर्ड पेश करने के लिए जरूरी मानी जा सकती है।
इस प्रकार मुख्यमंत्री अधिनियम की धारा पचास तीन के आधार पर ऐसे समन का पालन करने के लिए बाध्य थे, लेकिन कथित तौर पर वह ऐसा करने में विफल रहे। इसके साथ ही कोर्ट ने ईडी के समन की अवज्ञा करने को लेकर अदालत ने Kejriwal को 17 फरवरी को अदालत में पेश होने के लिए कहा था। अब एक बार फिर ईडी की ओर से Kejriwal को समन जारी किया गया है। अदालत ने यह भी कहा था कि प्रथम दृष्टया आप प्रमुख Arvind Kejriwal ईडी के समन अनुपालन के लिए कानूनी रूप से बाध्य हैं। वहीं ईडी के छठे समन पर BJP ने Kejriwal पर निशाना साधते हुए कहा है कि शराब घोटाले के सरगना भगौड़े Arvind Kejriwal जी, अगर आप ईमानदार हैं तो जांच से क्यों भाग रहे हैं? जाइए जांच एजेंसी के पास, हो जाने दीजिए दूध का दूध और शराब का शराब। तो देखा आपने कि कैसे एक बार फिर समन भेजकर ईडी ने साफ कर दिया है कि Kejriwal जांच एजेंसी से भागकर नहीं बच सकते हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।